जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planters में आप लोगों का स्वागत है। आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो बहुत ही अहम टॉपिक है। जैसे आप सभी लोग जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, मुझे लगता है अडेनियम लवर्स हैं, और अडेनियम को खो देने का सबसे मोटी जो प्रॉब्लम आती है अपने को आती है रॉटिंग की प्रॉब्लम। अडेनियम में काफ़ी तरीके की रॉटिंग्स हैं, जैसे अपन बात करते हैं तो काफ़ी तरीके की रॉटिंग्स होती हैं अडेनियम के अंदर, जिसकी वजह से अपने महंगे भाव के पौधे होते हैं या अपने को बहुत पसंद होते हैं। कुछ कलर्स ऐसे होते हैं रेयर जिनको अपन लॉस कर देते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि इनमें रॉटिंग कैसे आइडेंटिफाई करें और उसके कारण क्या होते हैं, और तीसरा जो है उसका ट्रीटमेंट क्या रहेगा। जो मैंने एक नए तरीके का कोशिश किया है कि उस तरीके से अगर आप ट्रीटमेंट करते हैं तो आपके पौधे को मिनिमम नुकसान के ऊपर और आपके पौधे को आप बचा लेते हैं। तो अपन आज स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे कि रॉटिंग का जो मेन मैं आपको बताऊं कि अगर आपको लगता है कि आपका पौधा रॉट हो रहा है, पॉसिबिलिटी आपको लग रही है, रॉटिंग के मेनली क्या क्या फीचर्स आते हैं। एक तो मैं आपको बताऊं कि पौधा जो है वो अपनी चमक खो देता है। पौधे में जैसे नॉर्मल पत्तियों में होती है या पौधे में जो चमक होती है वो नहीं रहेगी पत्तियों में, पत्तियां गिरने लग जाती हैं। जो क्यूडेक्स है वो भी नर्म हो जाता है। जैसे मैंने एक दो निकाल के रखे हैं इस तरीके के कि जैसे एक ये मुझे ऐसा लग रहा था कि इसके अंदर हो सकता है रॉटिंग हो, तो अपन इसको एक बार चेक करके देख लेते हैं कि जैसे इसमें रुट रॉट की पॉसिबिलिटी है। तो दोस्तों ये देखिए, जैसे इसमें अब ये जो है ये इसमें रॉटिंग हो रखी है, तो ये जैसे रुट रॉट हो गया, ये देखिए ये इसकी ब्रांच रॉट हुई थी। तो रॉटिंग जो है बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर अपने को पौधे को लगता है कि ज़रा सा भी पॉसिबिलिटी है रॉटिंग की, तो अपने को उसको छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि एक बार उखाड़ के देखने से कोई नुकसान नहीं है। अपने को ये पता लग जाएगा कि पौधे में रॉटिंग नहीं है तो अपन अपने पौधे को बचा लेंगे। अपन सिर्फ इसलिए कि भाई मेरा पौधा डिस्टर्ब हो जाएगा और उसकी रूट सिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं, वो तो आपके 15-20 दिन बाद में पौधा अपने आप रिवाइव कर जाता है और अच्छे से ग्रो भी कर जाता है। मगर अगर रुट रॉट है तो आप आपके प्लांट को लॉस कर देंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो दोस्तों जैसे अपने को लगता है कि रॉटिंग की पॉसिबिलिटी है, तुरंत अपने पौधे को उखाड़ के देखने में कोई बुराई नहीं है। तो पौधे के अंदर जैसे रॉटिंग हो रही है तो उसके कारण क्या-क्या होते हैं मैं आपको एक एक करके बता दूं। दोस्तों वीडियो पूरा ही देखिएगा आप, क्योंकि कई लोग क्या करते हैं जल्दी जल्दी देखते हैं, आधा वीडियो देखते हैं। देखिए आधा वीडियो देखेंगे तो आपको आधी ही जानकारी मिलेगी। मेरी जो जानकारी है ये मैंने जो प्रैक्टिकल्स करके देखे करीब 15-20 साल से, जैसे मैं अडेनियम से वर्क कर रहा हूँ, तो मेरे क्या फाइंडिंग्स हैं मैं उस हिसाब से वीडियो बनाता हूँ। आप बहुत जल्दी जल्दी फॉरवर्ड करके देखेंगे, स्किप कर देंगे तो कुछ कुछ ऐसी जानकारियाँ होती हैं जो आप छोड़ देते हैं, तो आपको उसका नुकसान रहता है फिर बाद में, क्योंकि कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो आपको समझने बहुत ज़रूरी होती है अडेनियम के बारे में। अडेन, अडेनियम वैसे तो हार्ड प्लांट है, मगर ये बहुत चीज़ों में सेंसिटिव भी है, तो अपने को वो सब समझना चाहिए। और मैं आपको एक एक करके बताता हूँ कि जैसे इसमें रुट रॉट के क्या क्या कारण रहते हैं। पहली बात तो क्या रहती है रुट रॉट का कारण कि अपने जो पॉट है, पॉट का ड्रेनेज होल हमेशा अपने को चेक करना चाहिए कि इसमें प्रॉपर ड्रेनेज हो रही है कि नहीं हो रही है। पानी कभी भी पॉट के अंदर अपने रुकना नहीं चाहिए। दूसरी बात क्या होता है कि मीडिया ऐसा होए कि जो परफोरेटेड होए, मतलब एक्सेस वाटर जो भी होए वो अपने पॉट में से निकल जाना चाहिए। पॉट में से निकलेगा नहीं तो क्या होता है, मैं आपको बताऊं कि जैसे हार्मफुल फंगस होती हैं ज़मीन के अंदर, मिट्टी के अंदर जो मीडिया होता है उसमें कई बार हार्मफुल फंगस होती हैं। जब भी उसको एक्सेस वाटर रहेगा या वाटर लॉजिंग अपने पॉट में रहेगी तो वो जो हार्मफुल फंगस होती हैं वो ग्रो करने लग जाती हैं, ग्रो करके तुरंत आपके रूट्स को वो डैमेज करेंगी। दूसरा कारण क्या होता है कि समझ लीजिए कोई फिजिकल डैमेज आपके रूट्स को हुआ, कभी आपने समझ लीजिए रिपोर्ट किया हो और आपने खींच के ऐसे उखाड़ा हो पौधा, तो ऐसे पकड़ के खींच के उखाड़ने से कई बार क्या होता है नीचे के रूट्स डैमेज हो जाती हैं और अपन उसको बिना अगर फंगिसाइड अप्लाई करें उसकी पॉटिंग कर देंगे तो अपने जो है रूट्स में से वापस उसके फंगल डिजीज़ होने लग जाएगी। इसके अलावा मैं एक और आपको कारण बताऊं कि जैसे ये देखिए, जैसे ये यहाँ से पीला हो रखा है, तो ये पीला किस वजह से हो जाता है कि सनबर्न से हो जाता है। अगर सनबर्न में अगर आपका प्लांट हो गया है तो सनबर्न होने से क्या होएगा कि उसमें वहाँ से अगर ज़रा सा भी रप्चर हो जाएगा तो रप्चर होने की वजह से वहाँ से फंगस एंटर होता है और फंगस एंटर होकर आपके पौधे को वो डैमेज कर देगा। और एक और आपको चीज़ बताऊँ कि जैसे समझ लीजिए ये आपका प्लांट है और प्लांट में जैसे ये जो ऊपर वाली जो पोर्शन होता है, मैंने काफ़ी देखा है गर्मियों में जैसे बहुत ज़्यादा हीटअप होके कई बार क्या होता है ये वाला पोर्शन बर्न हो जाता है, क्योंकि मीडिया अगर आपका अच्छा मीडिया नहीं होएगा, ऑर्गेनिक मैटर वाला मीडिया नहीं होगा, खाली सॉइल सॉइल आपके में अगर सैंड ही सैंड है तो वो क्या करती है कि जैसे धूप पड़ती है तो सैंड की वजह से मीडिया गर्म हो जाता है, गर्म होके और वो यहाँ की बर्निंग बहुत ज़्यादा करता है, मतलब रूट्स को तो बर्न कर ही देता है, डैमेज कर ही देता है। ये जो पोर्शन है एक रिंग जैसी यहाँ से वो बर्न कर देता है। जैसे यहाँ पे मैंने दिखाया था इस सनबर्न की वजह से येलो हो रखा है, अगर बहुत ज़्यादा हीट होती है और बहुत ज़्यादा धूप पड़ती है तो ये वाले पोर्शन को आपके वो डैमेज कर देगा। तो यहाँ से भी पॉसिबिलिटी होती है कि आपके प्लांट के अंदर रॉटिंग स्टार्ट हो जाए। मैं आपको बता रहा था कि जैसे एक बहुत बड़ा मेन जो कारण होता है वो फिजिकल डैमेज भी होता है। फिजिकल डैमेज कैसे हो सकता है मैं आपको बताऊं। एक तो जैसे अपन रूट्स उखाड़ते हैं उससे हो जाता है, दूसरा रूट्स उखाड़ तो फिजिकल डैमेज कैसे कैसे होता है, एक तो मैंने जैसे आपको बताया अगर अपन पौधे को खींच लेते हैं और खींचने से रूट्स टूट जाती हैं। दूसरा फिजिकल डैमेज कैसे होता है कि समझ लीजिए आपके कुछ इंस्ट्रूमेंट्स अगर छत के ऊपर, मतलब जहाँ भी आप गार्डन में अगर पड़े रहते हैं, फॉर एग्जांपल आपकी खुरपी पड़ी रहती है या उखाड़ने का कोई इंस्ट्रूमेंट पड़ा रहता है, तो कई बार क्या करते हैं बच्चे उठा लेते हैं उनको, या कोई लकड़ी वकड़ी ऐसे पड़ी रहे तो अपने को बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है कि बच्चे क्या करते हैं उसको पंचर कर देते हैं ऐसे प्लांट को कई बार, या यूँ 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 करके डैमेज कर देते हैं। मेरे एक दो प्लांट ऐसे भी डैमेज हुए, अगर वो फिजिकल डैमेज हो गया है प्लांट के ऊपर तो पॉसिबिलिटी है कि वहाँ से आपके फंगल इन्फेक्शन हो जाएगा और रॉटिंग आपके प्लांट के हो सकती है। तो अपने को क्या करना होता है कि बहुत संभाल के अपने इंस्ट्रूमेंट जो भी हों काम होने के बाद में संभाल के रखिए, क्योंकि अगर ऐसे ही पड़े हैं तो बच्चे उनका मिसयूज़ कर लेते हैं कई बार। फिर अगली बात जो होती है रॉटिंग की मैंने देखी है, वो देखिए कि जैसे समझ लीजिए अपन ने इसको प्रून किया, जैसे मैंने इसको प्रून किया हुआ है, तो प्रून करने के बाद अगर ये धूप में पड़ा रहता है पौधा तो भी यहाँ से उसके फंगस एंटर होती है। क्योंकि जैसे ड्राई आउट जो पार्ट होता है, कई बार जैसे इस पर अगर बारिश पड़ी या एक्सेस वाटर इसके ऊपर ही टच होता रहा कंटिन्यूस, तो इस पोर्शन के ऊपर अगर रेगुलरली टच होता रहा तो यहाँ से फंगस प्लांट के अंदर एंटर कर जाएगी और प्लांट के अंदर एंटर करके और वो प्लांट को डैमेज कर देती है। तो हमेशा जब भी आप प्रूनिंग करें तो एक दो दिन इसको छाया में रखें एंटी फंगल लगा के, जिससे ये हील अप हो जाए। हील अप होने के बाद ही जो अपने को उसको फुल सन के अंदर रखना होता है। तो दोस्तों कुछ एक ये मैंने आपको बताए आइडियाज़ कि भाई अपन कैसे पता लगा सकते हैं हमारे प्लांट में जो है रॉटिंग हो गई है स्टार्ट, और उसके कारण क्या-क्या होते हैं। जो मेरी फाइंडिंग्स थी मैंने आपको वो बताई। इसके अलावा जैसे जो ट्रीटमेंट की मैं बात कर रहा था, जैसे ये वाला पौधा है, इसमें तो ठीक है कि यहीं पे ही फंगस आया है, इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग सभी को काफ़ी कुछ पता होगा कि आप अडेनियम लवर्स हैं, आपको पता है कि भाई इस पर वो इसको थोड़ा सा अपने को कट करके डैमेज पार्ट को इसके ऊपर अपने को एंटी फंगल लगा के इसको ड्राई आउट करके अपने पौधे को वापस लगा लेना होता है। ये इतना बड़ा कोई बहुत बड़ा वो नहीं है इसमें साइंस, ये सभी लोगों को आपको पता है। मैं जो टेक्निक मैं आपको जो बताने के लिए एक्चुअली जो वीडियो बनाया है आज, वो वीडियो बनाने के पीछे क्या कारण है दोस्तों कि आपके प्लांट में समझ लीजिए मैक्सिमम डैमेज हुआ हो, मैक्सिमम डैमेज मतलब अप टू द टॉप अगर डैमेज हो गया है, लगभग प्लांट जो है 90% से ज़्यादा अगर डैमेज हो गया या उससे लगभग लगभग इतना हो गया है, तो अपन उसको कैसे ट्रीट करें। कई बार क्या होता है कि समझ लीजिए ये जैसे प्लांट है, ये ही है, ये वाला प्लांट से मैं आपको पहले बता दूं कि समझ लीजिए इसमें फंगस आया और अपन ने इसको संभाल नहीं पाए, और संभाल नहीं पाने की वजह से क्या होता है कि ये फंगस बढ़ता बढ़ता समझ लीजिए यहाँ तक आ जाए, तो मुझे क्या करना है, क्या इतना पार्ट काट के मैं नीचे का फेंक दूँ और सिर्फ ये ही है मैं ग्रो कर लूँ, तो आपके प्लांट की तो वो सारी ब्यूटी जो है वो उसी के साथ ही कट के चली जाएगी। तो अपने को क्या करना होता है, मैंने जो टेक्निक लगाई अभी, मैंने देखा कि समझ लीजिए कि आपके हाथ में घाव है, तो हाथ में घाव है इसका मतलब ये नहीं कि आप इस यहाँ पे अगर आपके इन्फेक्शन है तो आप ये हाथ को यहाँ से काट दीजिए, ये कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं हुआ आपकी किसी भी डिजीज़ का। मेरा विचार ये था कि जैसे यहाँ पे अगर घाव है तो यहीं की यहीं अगर इसको अपन ट्रीट कर दें तो आगे का जो हाथ होता है या आगे का जो पोर्शन होता है वो आपका सेफ बच जाए। तो इसके लिए अपने मैंने क्या जो टेक्निक लगाई, मैंने लगाई वॉशिंग मेथड। वॉशिंग मेथड के मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ एक जो मैंने किए वॉशिंग मेथड से किस तरीके से मैंने ट्रीट किया है उन अडेनियम्स को, वो एक एक करके मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ और वो उसका तरीका भी मैं आपको शॉर्ट में बता दूंगा। आप बहुत इजी है, आप करके देखेंगे तो आपको काफ़ी कुछ, आप अपने जो प्लांट्स हैं उसको मैक्सिमम बचा सकते हैं कि आपका मैक्सिमम लॉस ना हो। जैसे मैं आपको दिखाऊँ दोस्तों कि एक तो ये इसी से ही मैं शुरू कर देता हूँ। ये देखिए जैसे अब ये देखिए, अब इस प्लांट में क्या हुआ था साहब, आया रॉट, रॉट आया तो मैंने जो किया, जो रॉटेड पोर्शन था, ये देखिए रोटेड पोर्शन था, सिर्फ उसी को ही मैंने इसमें से रिमूव किया है। नहीं तो नॉर्मली क्या होता है टेक्निक कि जो सभी लोग बताते हैं या आप लोग भी जैसे देखते होगे या समझते होगे कि लोग अब ये यहाँ तक अगर रॉटिंग है तो यहाँ से कट करके इसको अपने को फेंक देना है नीचे नीचे का, और ये ऊपर ऊपर का इतना सा लगा लो, तो आपके जो प्लांट का जो है सेवेंटी एट्टी परसेंट पार्ट तो आपने फेंक ही दिया। अगर आपको लगता है कि प्लांट में कुछ बच ही नहीं रहा है तो ये बेस्ट टेक्निक है। ये थोड़ी रिस्की टेक्निक ज़रूर होती है क्योंकि इसमें आप प्रॉपर इसका अगर नहीं कर पाओगे इस तरीके से ट्रीटमेंट जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा, तो इसमें क्या होता है कि आपका प्लांट जो है वो सर्वाइव नहीं करेगा। मगर ये जो टेक्निक है ये सीवियर केसेस के लिए है। मतलब आपका अगर समझ लीजिए प्लांट की कंडीशन ऐसी है कि उसका 90% भाग जो है वो लगभग ख़राब ही हो गया है और आपको उसको काट के फेंकना पड़ेगा, तो उस केस के अंदर आप ये टेक्निक को लगा सकते हैं और आपके प्लांट को मैक्सिमम बचा सकते हैं। एक नया शेप भी आ जाता है प्लांट के अंदर, थोड़ा आर्टिस्टिक भी हो जाता है आपका प्लांट। जैसे इस प्लांट में मैंने किया था और फिर बाद में देखिए इसमें ऊपर फुटान आनी शुरू हो गई है, अब ये ग्रोथ करना शुरू हो गया है अपना जो प्लांट है। अब मैं अगला आपको जो प्लांट दिखा रहा हूँ वो भी मैं आप, आप देखिए इधर से देखो कि जैसे इस प्लांट में आया था साहब, इस प्लांट में आई रॉट, तो इसको अपन ने यहीं से वॉश आउट कर दिया बस, जो जो पार्ट नहीं तो नॉर्मली अपन क्या प्रैक्टिस करते हैं कि यहाँ से इसको कट करके नीचे का सारा पोर्शन फेंक देते, ये ऊपर ऊपर का अपने को सिर्फ ये ये अपन इसके अंदर ग्रो करते हैं। तो इसके अंदर मैंने ये वाली टेक्निक लगा के ये वॉशिंग यहाँ से करी। इस वाले प्लांट में अब आप देखिए जैसे इतना बढ़िया इसका क्यूडेक्स था सुंदर, अगर यहाँ पे रॉट हुआ है तो अपन क्या करते हैं ऐसे काटना शुरू करते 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 और यहाँ तक काट देते और ये ऊपर का पोर्शन अपने पास बचता और अपन ये नीचे का फेंक देते। तो वो कोई सॉल्यूशन नहीं कि अपने इतने सुंदर प्लांट को अपन लॉस कर दें और सिर्फ इतनी सी बीमारी की वजह से। और मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ एक और है, जैसे ये देखिए यहाँ पे इसमें रॉटिंग हुई, अगर यहाँ इसमें रॉटिंग हुई तो, तो क्या मुझे ये का, पार्ट काट दे के सिर्फ ये, ये ऊपर ऊपर का रख लेता? नहीं नहीं साहब, अपने को लगता है कि अपना प्लांट में बहुत ज़्यादा रॉटिंग हो रही है, लॉस हो रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से जैसे मैंने आपको बताया, मैंने जो ट्रीट किया, अपने को बहुत सिंपली क्या करना है कि अपना जो रोटेड प्लांट है उसको पहले अपने को निकाल लेना है ज़मीन से। निकालने के बाद में अपने को क्या करना है, मैं आपको क्या रोटेड प्लांट भी दिखा देता, मगर मेरा पहले ये था कि पहले मैं खुद करके देखूं एक्सपेरिमेंट्स, अगर मेरे सक्सेसफुल होते हैं तो मैं आपके साथ शेयर करूं। अभी मेरे कोई प्लांट में ऐसी रोटिंग है नहीं कि मैं आपको प्रैक्टिकली उसको करके दिखाता। भाई मैं भी नहीं चाहता कि आपके भी कोई प्लांट के अंदर रॉटिंग होए, तो रॉटिंग ना होए इसके लिए अपने को क्या करना है कि इसको अपन, मैंने क्या टेक्निक लगाई कि इसको जैसे उखाड़ लिया, उखाड़ के अपने को क्या करना है, इसको वॉश करना शुरू करना है।
डेड पार्ट को अपने को हाथ से ऐसे रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के रिमूव कर लेना है। रिमूव करके और ये जो जितना पोर्शन होता है जहाँ पे ब्राउन ब्राउन जितना भी होता है, ब्राउन हो ब्लैक हो, इस तरीके का जो भी मैटर है उसको अपने को वॉश करते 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 रगड़ रगड़ के और उसको रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद में अपने को जब वाइट सरफेस दिखने लग जाए कि यहाँ से अच्छी तरह इसको चेक कर लेना है कि इसके आगे कोई ऐसी मतलब ऐसी यूँ ना हो कि इंटरनल कोई इन्फेक्शन चल रहा हो। तो अच्छी तरह देखने के बाद में अपने को क्या करना है कि अच्छी तरह रगड़ रगड़ के वॉश करके इसको क्या करना है, फिर अपने को एंटी फंगल इसके ऊपर अच्छे से लगाना है। अच्छे से लगा के और फिर इसको अपने को दो तीन दिन छाया में सुखा लेना है, पत्ते हटा देने हैं इसके, और हो सके तो रूट्स पे भी अपने को अप्लाई कर देना है। फिर इसकी अपने को पॉटिंग करनी है प्रॉपर मीडिया में, और पॉटिंग करने के बाद में अपने को क्या करना है, इसको छाया में रखना है फिर दो दिन, और फिर बाद में इसको फुल सन में आप रख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपके जो ये प्लांट्स होते हैं जिसके अंदर समझ लीजिए सीवियर कोई डैमेज हुआ है, सीवियर रूट रॉट हो गया है, तो उसको अपन सर्वाइव कर सकते हैं बिना उसके मैक्सिमम पार्ट को थ्रो अवे करें थ्रो अवे करे हुए। तो अपने को क्या करना है दोस्तों, इस तरीके से आप आपके प्लांट्स को अच्छे से बचा सकते हैं। आप ट्राई कीजिए। अगर आपको लगता है कि ऐसा करने के बाद भी प्लांट जो है सॉफ्ट है और उसमें इन्फेक्शन मूव हो रहा है, तो फिर आपको वो डेड पार्ट उसमें से रिमूव करना पड़ेगा, और डेड पार्ट रिमूव करने के बाद भी आपका प्लांट बच सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपका अपना चैनल है Akshar plant and planter, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।